जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, सभी ग्रहों में शनिदेव को सबसे मंद गति से चलने वाला ग्रह माना जाता है। ये किसी एक राशि में लगभग ढाई वर्षों तक रहते हैं और सबसे ज़्यादा समय तक शनि का प्रभाव राशियों पर रहता है। जिस भाव में बैठते हैं उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव शनि का ही पड़ता है, क्योंकि इनका परिवर्तन होना काफ़ी मायने रखता है, इनका नक्षत्र परिवर्तन होना भी काफ़ी मायने रखता है। और शनि के नाम से ही लोग डर भी जाते हैं। शनि की साढ़े साती हुई, शनि की ढैया हुई, शनि की साढ़े साती और ढैया, ये दोनों ही काफ़ी अधिक प्रभावित करने वाली होती हैं। कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं, कुंभ राशि के जो स्वामी हैं वो शनिदेव ही हैं। इनको कर्म फल दाता भी कहा जाता है। हर व्यक्ति के कर्म का फल शनिदेव देते हैं। अभी मकर राशि में इनका गोचर है जो कि 24 जनवरी 2020 से है, यानी कुंभ राशि के लोगों के लिए बारहवें भाव में शनि बैठे हुए हैं 24 जनवरी 2020 से। इससे कुंभ राशि के लोगों के ऊपर साढ़े साती भी चल रही है। शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण चल रहा है। साढ़े साती का जब शुरुआत होती है तो कई तरह की परेशानियां आती हैं, लेकिन सिर्फ परेशानियां ही शनि नहीं देते हैं। शनि का जो रिजल्ट होता है वो इन सभी परेशानियों को झेलने के बाद आपको देखने को मिलता है। अगले वर्ष यानी 2022 में शनि का राशि परिवर्तन होगा और कुंभ राशि के लोगों के लिए ये शनि का राशि परिवर्तन बेहद मायने रखेगा। 2020 में राशि परिवर्तन भी होगा, उसके बाद क्योंकि ये राशि परिवर्तन होगा तो ये आपके लगन में होगा। लगन का स्वामी लगन में बैठेगा, लेकिन कुछ दिनों के लिए, उसके बाद फिर से वक्री होकर फिर से मकर राशि में आपके बारहवें भाव में आ जाएगा। तो इसीलिए ये वर्ष जो है बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। प्रथम भाव में राशि स्वामी का आना और फिर से व्यय भाव में चले जाना बहुत तरह के प्रभाव आपके जीवन पर डालेगा। शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण है ही, लेकिन जब आपकी राशि में शनि आएंगे तो आपके राशि पर दूसरा चरण आपके लिए शुरू हो जाएगा। और यहाँ 29 अप्रैल 2022 को शनि का राशि परिवर्तन होगा। 29 अप्रैल को आपके लगन में शनि आएंगे और 12 जुलाई को वक्री स्थिति में चलते हुए फिर से मकर राशि में यानी कि आपके बारहवें भाव में चले जाएंगे। गुरु जो हैं वो आपके दूसरे भाव में चले जाएंगे इसी महीने, अप्रैल के महीने में ही, 13 अप्रैल को। तो शनि की जो दृष्टि होगी वो आपके लिए बेहद अच्छी होने वाली है। अच्छी इसलिए होने वाली है क्योंकि शनि का प्रभाव लगन में आने से आपके व्यक्तित्व को मजबूत करेगा, आपके अंदर काम करने की इच्छा जागृत करेगा, आप अपने काम पर ज़्यादा ध्यान दे पाएंगे, आप हर वो कार्य करना चाहेंगे जहाँ ईमानदारी से कार्य किया जाए, जहाँ पूर्ण इच्छा से कार्य किया जाए। शनि का प्रभाव सबसे अधिक आपके व्यक्तित्व पर होगा, आपके पारिवारिक जीवन पर होगा। व्यापारियों के लिए भी ये समय बहुत अनुकूल रहेगा और विद्यार्थियों के लिए ये समय बेहद अनुकूल रहेगा। इस वर्ष की शुरुआत से ही शनि के प्रभाव के कारण आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलना चाहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ संबंध बनेंगे। आपका जो सर्कल है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। लेकिन इस दौरान सबसे जो बड़ी चीज़ है वो है कि किसी भी व्यक्ति पर, जब भी आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो किसी पर भी आँखें मूंद कर भरोसा आपको नहीं करना है। इस राशि के जो जातक कॉरपोरेट क्षेत्र से जुड़े हुए हैं या फिर सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं, उनके लिए शनि के प्रभाव से उनका स्थानांतरण हो सकता है, क्योंकि बारहवें भाव में भी शनि आ जाएँगे तो यहाँ स्थानांतरण के ज़्यादा योग हैं। या फिर जो विदेश से जुड़े, विदेश से कोई व्यापार करते हैं, विदेश में रहते हैं या किसी भी तरह का मल्टीनेशनल कंपनी में आप कार्य करते हैं, तो उनके लिए स्थितियाँ बेहद अच्छी होने वाली हैं। उनकी इनकम के सोर्सेज तो बढ़ेंगे ही, जहाँ काम कर रहे हैं वहाँ इनकम भी आपकी अच्छी रहेगी। उन लोगों के लिए भी शनि बेहद शुभ होने वाले हैं जो जातक बेरोजगार हैं, जो रोजगार की तलाश कर रहे हैं, तो उनको इस वर्ष में 2022 तक अच्छी नौकरी प्राप्त हो सकती है। बहुत उत्तम महीना वर्ष ये आपके लिए रह सकता है। जो कोशिशें हैं, जो आप मेहनत कर रहे हैं, उनको नज़रअंदाज करना मुश्किल होगा। उन आपकी जो मेहनत है उस मेहनत का फल आपको मिलेगा। आर्थिक दृष्टि से भी इस महीने का जो वर्ष का जो मध्य भाग होगा वो काफ़ी अनुकूल होगा आपके लिए, सामाजिक तौर पर और आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने वाला होगा। शनि की साढ़े साती होने के बावजूद आप धन की दृष्टि से इस वर्ष को अपने लिए अच्छा कह सकते हैं, क्योंकि शनि का शुभ प्रभाव आपके लिए रहेगा। और अगर आप मेहनती हैं, ईमानदारी से काम करते हैं, तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। शिक्षा के लिए सबसे शुभ ये वर्ष होने वाला है। जो जातक कृषि प्रतियोगी परीक्षा में सम्मिलित होने वाले हैं उनके लिए ये वर्ष बेहद अच्छा रहेगा। या फिर आप उच्च शिक्षा हासिल करना चाहते हैं और बाहर जाना चाह रहे हैं, यानी कि आप कहीं बाहर विदेश में आप कहीं अपनी एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं या वहाँ अपनी करियर की शुरुआत करना चाहते हैं, तो ये वर्ष आपके लिए उत्तम रिजल्ट लेकर आएगा। अप्रैल माह से स्थितियाँ बहुत अनुकूल होंगी। आपको जो आप करना चाहते हैं उसे करने का मौका आपको मिलेगा। अब मौके का फ़ायदा कैसे उठाना है, उस मौके पर किस तरह से आप अपनी काबिलियत दिखा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। संतान के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो शनि के दृष्टिकोण से तो आपके लिए अच्छा है और गुरु का भी प्रभाव यहाँ अच्छा रहेगा। इस वर्ष प्रेम विवाह के योग भी हैं और आपकी अगर संतान विवाह योग है और आप काफ़ी काफ़ी आप परेशान हैं तो उनके विवाह का भी योग इस वर्ष में बना हुआ है। इस 2022 वर्ष में माता की तरफ से आपके लिए अनुकूल सौदे हो सकते हैं। माता की वजह से आपको धन लाभ के अच्छे मौके मिल सकते हैं। वर्ष की शुरुआत होते ही जो जातक व्यवसायी हैं, जो जातक किसी भी तरह के बिजनेस से जुड़े हैं, छोटा बिजनेस है, बड़ा बिजनेस है, तो उनके संपर्कों के द्वारा भरपूर मदद मिलेगी और संपर्कों के द्वारा ही आप अपने बिजनेस को बढ़ा भी सकते हैं। तेज गति से वृद्धि होनी इस वर्ष की शुरुआत से ही तय होगी। और अप्रैल का महीना जैसे होगा और जुलाई का महीना होगा, तब जो भी परिस्थितियां आपके लिए अच्छी नहीं थी वो परिस्थितियां सामान्य होंगी। आप अपने कार्य को अच्छे तरीके से कर पाएंगे, आप किसी भी कार्य में सफलता हासिल कर पाएंगे। व्यवसायियों के लिए इस वर्ष की शुरुआत से ही और मध्य वर्ष तक बहुत उत्तम स्थितियां रहेंगी। और अगर आप शनि के उपाय करते हैं तो ये स्थितियां और भी बेहतर आपके लिए रह सकती हैं। शनि आपकी राशि के स्वामी हैं और इस वर्ष में राशि परिवर्तन भी होगा, आपकी लगन में बैठेंगे, साथ में बारहवें भाव में भी जाएंगे। तो शनिदेव की नियमित रूप से पूजा करना आपके लिए शुभ रहेगा। गरीब, ज़रूरतमंद लोगों और साधु संतों को भोजन कराना आपके लिए अच्छा रहेगा। भोजन में उड़द की दाल, चना दाल और काली मिर्च, इनका प्रयोग करना शुरू करें। इससे शनि का आशीर्वाद रहेगा, अशुभ प्रभाव जो भी होंगे वो आपके दूर होंगे। गरीब और ज़रूरतमंद या मजदूर श्रेणी के जो व्यक्ति हैं उनका सम्मान करें। सक्षम हो तो मदद से पीछे ना हटें, क्योंकि ये एक ऐसा उपाय है जो शनिदेव को प्रसन्न करता है और साढ़े सात ही चल रही है तो आपके लिए तो ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।